तो जी Gatta Curry बनाने के लिए सबसे पहले हम करेंगे पानी को बॉईल। तो छः कप पानी डाल देते हैं, इसमें हम गट्टे उबालेंगे। तो पानी चढ़ाने के बाद अब हम तैयार कर लेते हैं गट्टा बनाने के लिए सामान। तो अब हम लेंगे दो कप बेसन, इसके अंदर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून जीरा और एक चौथाई चम्मच हल्दी और थोड़ा सा ऑयल। अब हम इसको अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी और अब हम इसका एक टाइट डो लगा लेंगे। तो जी अब हमारा डो जो है वो रेडी है। अब हम इससे बनाएंगे गट्टे। तो इस तरह से इसे बेल कर अब हम इसके पार्ट यानी टुकड़े कर लेंगे। तो अब इस तरीके से हम इसके गोले बना लेंगे और अब इसे दोनों हाथों से लंबा बेल के इसे लंबा कर लेंगे। तो सभी को लंबा कर लेने के बाद अब हमारा पानी भी गर्म हो चुका है। तो अब हम इसको पानी के अंदर डालेंगे। तो अब हमारे गट्टे जो हैं वो बॉईल हो चुके हैं। आप इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि ये अच्छे से कुक हुए हैं या नहीं। ये हवा में फ्लोट करने लगते हैं जब ये अच्छी तरीके से कुक हो जाते हैं। तो अब हम इन गट्टों को निकाल लेंगे और इस तरह से इसे पीसेस में कट कर लेंगे। ध्यान रहे कि गट्टे सभी बराबर होने चाहिए। तो अब हमारा Gatta Curry की ग्रेवी बनाने के लिए अब हम लेंगे दो कप दही। इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, दो टेबलस्पून धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और नमक स्वाद अनुसार। तो अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है।
तो अब हमारा मिक्सचर तैयार है, हम इसे साइड में रख लेंगे। तो अब Gatta Curry की ग्रेवी बनाने के लिए हमें चाहिए एक टेबलस्पून ऑयल। इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून हींग। अब इसके अंदर हम हमारा मिक्सचर को ऐड करेंगे। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कप पानी और इसे अच्छे से कुक होने के लिए छोड़ देंगे। आधा पक जाने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे बॉईल किए हुए गट्टे। अब हम इसे अच्छे से कुक होने के लिए छोड़ेंगे। जब सब्ज़ी में ऑयल इस तरीके से ऊपर आ जाए तो इसका मतलब ये है कि हमारी जो सब्ज़ी है वो रेडी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे क्रश करी हुई कसूरी मेथी। तो अब हमारी Gatta Curry रेडी है। अब हम इसको प्लेट करेंगे।